2300 शब्दों के ओरोजेनिक स्वर्ण भंडार का एक नया रूप है, जो उनके क्रस्टल वितरण और अन्य स्वर्ण भंडार प्रकारों के साथ संबंध के संदर्भ में एक प्रस्तावित वर्गीकरण है। academia.edu से आइए सुनते हैं।
हम जिस पेपर पर चर्चा कर रहे हैं उसका शीर्षक है ओरोजेनिक गोल्ड डिपॉजिट, जो कि क्रस्टल वितरण और अन्य गोल्ड डिपॉजिट प्रकारों से संबंध के संदर्भ में प्रस्तावित वर्गीकरण है। काफी लंबा है, है ना?
लेकिन ये दिलचस्प है। इस पेपर के लेखक D Groves, R J Goldfarb, M Gebremariam, S D Hegemon और एफ रॉबर्ट हैं और इसमें कुछ खास तरह के सोने के भंडारों के लिए नए वर्गीकरण पर चर्चा की गई है।
लेखक ये प्रस्ताव कर रहे हैं कि मेसोथर्मल स्वर्ण भंडार शब्द, जो सभी युगों के क्षेत्रीय रूप से रूपांतरित भूभागों से जुड़ा है, को एयूजेनिक स्वर्ण भंडार शब्द से प्रतिस्थापित किया जाना चाहिए।
उनका तर्क है कि इस प्रकार के सोने के भंडार के लिए मेसोथर्मल शब्द उपयुक्त नहीं है। यहाँ तक कि वे 15 से 20 किलो उत्सर्जकों से लेकर सतह के पर्यावरण के निकट एक अद्वितीय गहराई सीमा पर पाए जा सकते हैं। इसके बजाय वे ओरोजेनिक का सुझाव देते हैं, जो इन जमाओं के अद्वितीय लौकिक और स्थानिक संबंध को ओरोजेनी पर्वत निर्माण घटनाओं के साथ दर्शाता है।
वे आगे प्रस्ताव करते हैं कि इन पर्वतजनित जमाओं को उनके निर्माण की गहराई के आधार पर तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाना चाहिए। छह हाइपोसोनल, बारह से अधिक गहराई वाली।
इस शोध पत्र में इन निक्षेपों की भूवैज्ञानिक विशेषताओं पर भी प्रकाश डाला गया है तथा बताया गया है कि ये प्रायः सभी युगों के विकृत रूपांतरित भूभागों में पाए जाते हैं तथा इनकी विशेषता सोने और हरे रंग की शिस्ट फेसीज चट्टानों के साथ इनका संबंध है।
ये नारंगी सोने के भंडार विभिन्न पैमानों पर मजबूत संरचनात्मक नियंत्रण दिखाते हैं और आमतौर पर बड़े पैमाने पर संपीड़न संरचनाओं के पास स्थित होते हैं। वे मीटर के पैमाने पर समीपस्थ से दूरस्थ संयोजनों तक परिवर्तन चरणों के मजबूत पार्श्व क्षेत्रीकरण द्वारा भी पहचाने जाते हैं।
अंत में लेखक का सुझाव है कि ये मेसोथर्मल या बल्कि पर्वतजनित स्वर्ण भंडार विरूपण प्रक्रियाओं के दौरान बने थे, जो प्लेट मार्जिन के अभिसारी थे, भले ही वे आर्कियन या प्रोटेरोजोइक ग्रीनस्टोन बेल्ट या प्रोटेरोजोइक और फेनरोजोइक तलछटी चट्टान अनुक्रमों में स्थित हों।
तो अब हमारे पास इन स्वर्ण भंडारों को वर्गीकृत करने के लिए एक नया ढांचा है जो उनकी निर्माण प्रक्रियाओं और टेक्टोनिक गतिविधि के साथ संबंधों को बेहतर ढंग से दर्शाता है।
भूविज्ञान या स्वर्ण भंडारों के निर्माण में रुचि रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए यह एक रोचक पुस्तक है।
आज के लिए इतना ही।
ये 500 शब्दों वाले लेख का पुनर्लेखन है।